बचपन में जब लोग या छोटे बच्चे मार्केट अपने पेरेंट्स के साथ इसलिए जाया करते थे कि वो कलरफुल टॉयज़ परचेज़ करेंगे या वो अपने रंग बिरंगे कपड़े ख़रीदेंगे, जूते लेंगे, तो उस दौर में मुझे शौक़ होता था कि मैं अपने पेरेंट्स के साथ मार्केट जाऊंगी तो मुझे वो जानदार, वो ज़िंदा छोटे छोटे टॉयज़ मीन्स के कैट्स और पपीज़ मिलेंगे जिनसे मुझे मिलने का मौका मिलेगा और उनको देखने का, उन्हें प्यार करने का मौका मिलेगा। सो हम बड़ा इंतज़ार करते थे कि संडे आएगा और हम स्कूल जाएंगे और सॉरी मार्केट जाएंगे और वहाँ जाके हम कैट से मिलेंगे। सो जब हमारा जाना होता था तो वहाँ हम लेते थे कैट्स, ठीक है, और वहाँ पे कैट्स को प्यार करते थे और सम टाइम हम अपने पेरेंट्स से परमिशन लेते थे कि अगर वो किसी मुश्किल में है तो हम उसे घर ला सकते हैं। तो हमारा छोटा घर होता था तो सम टाइम हमें परमिशन मिल जाती थी कि हाँ जी आप कैट्स को ला सकते हैं। सो हम उसे घर में लाते थे और उसका बड़ा ख्याल रखते थे। तो उस तरह मेरा बचपन गुज़रा और मुझे तब से ही लगता था मेरी Animals के साथ इंटरेक्शन बहुत अच्छी है और उनसे मेरा कोई कनेक्शन है जो कि गॉड गिफ्टेड है। तो ये वक्त गुज़रता रहा और स्कूल टाइम आ गया और हम उससे थोड़ा आगे निकल आए। अच्छा, स्कूल में भी हमारे साथ ऐसा होता था कि स्कूल में भी, जिन्हों मैं एक गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ी हूँ, तो वहाँ पे ग्राउंड्स और इस तरह के बड़े हॉल्स वगैरह बने होते हैं। तो अक्सर आपने भी देखा होगा स्कूल्स में कि वहाँ पे कैट्स वगैरह आम तौर पे स्कूल में कहीं ना कहीं कोने पे होती हैं। तो हम लोग जब स्कूल जाते थे तो हमारा जो लंच हमारी अम्मी देती थी हमें, तो वो हम अपने कैट्स के साथ शेयर करते थे और जो मेरी फ्रेंड्स होती थी दो तीन, वो भी मेरे साथ होती थी। तो इस तरह हमारा एक लंच टाइम गुज़रता था और कैट्स के साथ बड़ा अच्छा टाइम गुज़रता था। तो ये एक बड़ा मज़े की मेरी बॉन्डिंग रही Animals के साथ। अच्छा, वक्त गुज़रता रहा गुज़रता रहा और हम कॉलेज लाइफ में आए। कॉलेज लाइफ में आके जी अब फैमिलीज़ का एक प्रेशर होता है कि बस ठीक है, अब Animals वगैरह को थोड़ा सा आप छोड़ें और अपनी स्टडी पे ध्यान दें। तो इस ऑब्वियसली स्टडी पे बिल्कुल ध्यान था और मैंने मास्टर्स किया है, बीएड किया है, अपनी स्टडी कभी नहीं छोड़ी, वो हमने हमेशा कंटिन्यू रखी। तो उसमें भी Animals से जो ना कनेक्शन हमारा चलता रहा। और एक दिन ऐसा हुआ मेरे साथ कि मैं कॉलेज से वापस आ रही थी। सो uh, मैंने देखा एक ना छोटा सा बेचारा किटन है, मासूम सा। वो हम स्कूल से जब निकले, कॉलेज से निकले तो वहाँ पे एक मार्केट भी होती थी कॉलेज के सामने। सो मैंने सोचा मैं ना इसको रेस्क्यू करती हूँ। तो मेरे दोस्त ने कहा नहीं नहीं इसको रेस्क्यू मत करो, सब तुम्हें देखेंगे अच्छा नहीं लगेगा ऐसे। तो मैंने सोचा ऐसे कैसे अच्छा नहीं लगेगा। तो वाकई जब मैं उस किटन के पास गई तो सब मुझे देखने लगे कि जी आप घर जाओ, आप ये क्या कर रही हो। सो मैं थोड़ा सा डर गई और मैं घर आ गई वापस। लेकिन मुझे बिल्कुल सुकून नहीं मिला और अगले दिन जब मैं गई तो वो किटन बहुत बुरी हालत में था। तो मुझे फ़ील हुआ कि लोगों के डर की वजह से एक अच्छा काम जो मैं कर सकती हूँ, जो मैं करना चाहती हूँ, वो मेरा दिल कह रहा है कि मैं कर सकती हूँ, वो मैंने नहीं किया। सो मैं उस किटन को घर ले आई और अपनी पेरेंट्स से परमिशन ली कि अब इस तरह मैं छोटे छोटे Animals रेस्क्यू कर सकती हूँ। तो पढ़ाई भी चलती रही, इस तरह रेस्क्यू भी चलता रहा। सो अब आ गई यूनिवर्सिटी लाइफ। अच्छा, यूनिवर्सिटी के साथ साथ मैंने जॉब कंटिन्यू की। इसकी वजह यह है कि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, तो you know बहुत सारे लोग ऐसे होंगे यहाँ भी कि आप अपनी स्टडी के साथ साथ कंटिन्यू करते हैं एक जॉब भी, ताकि अपनी फीसेस और इस तरह ये सब चीज़ें कवर कर सकें। सो मेरे साथ भी ऐसा ही रहा और मैं कॉलेज यूनिवर्सिटी लाइफ में आ गई। अच्छा, यूनिवर्सिटी लाइफ then job चलती रही। सो ऐसा हुआ मेरे साथ, जब मेरा टर्निंग पॉइंट आया लाइफ का, वो ये एक वाक़या हुआ मेरे साथ कि मैं अपने ऑफिस से वापस आ रही थी, तो वहाँ पे मैंने देखा रोड पे एक बेचारा डोंकी है जो कि बुरी तरह से जला हुआ है और उसका पेट का इतना डायमीटर था जो कि जला हुआ था, उसकी वहाँ स्किन नहीं थी, इवन के बॉडी पे जगह जगह ब्लीडिंग हो रही थी। सो मैंने उसको देखा और मैं घर आ गई। अब मैंने सोचा कि ये तो एक बड़ी साइज़ का एनिमल है, इसके लिए मैं क्या कर सकती हूँ। तो Hyderabad में उस टाइम पे कोई भी ऐसा एनिमल डॉक्टर नहीं था जिसको मैं जानती थी और ऐसा कोई मुझे इदारा नहीं मिला जो कि गवर्नमेंट की तरफ से हो या फ्री ऑफ कॉस्ट कोई प्राइवेट इदारा हो जहाँ हम कंप्लेन कर सकें Animals के लिए। मैं पूरा दिन बहुत परेशान रही। मैंने अपनी वालदा से ये बात शेयर की तो उन्होंने मुझे कहा कि नहीं नहीं छोड़ो, और ऐसे हम क्या करेंगे डोंकी का, उसको हम किस तरह से लेके आएंगे, उसका हमने क्या करेंगे। तो मैं परेशान हो गई। मैंने उस दिन सोशल मीडिया का यूज़ किया और मुझे पता चला सोशल मीडिया की ताकत क्या होती है और कॉन्टैक्ट्स किस तरह बनाए जाते हैं। तो मैंने एक पोस्ट शेयर कर दिया सोशल मीडिया पे कि कोई एनिमल डॉक्टर जो फ्री ऑफ कॉस्ट में इस तरह एक डोंकी की पिक्चर मैंने साथ लगाई कि इसका कोई ट्रीटमेंट कर सकता है। तो मुझे दो तीन डॉक्टर ने कांटेक्ट किया और मैंने अपनी वालदा को कहा आप मेरे साथ चलें, मैं अकेले नहीं जा सकती, मैं रोड पे ट्रीटमेंट करूँगी, सब मुझे देखेंगे। तो मेरी वालदा ने कहा हम जाएंगे। तो मैंने कहा प्लीज़ चलें, मैं सुकून में नहीं हूँ, मुझे कुछ इमोशनल हो रही थी, मेरी कुछ फीलिंग्स उस टाइम अलग थी।
सो, हम लोग वहाँ गए और वेट्स ने हमारे साथ बड़ा Animals डॉक्टर ने बहुत अच्छा हमारे साथ जो है वो कॉपरेट किया और उस तरह हमने एक डोंकी का ट्रीटमेंट किया और एक दो दिन डॉक्टर ने ट्रीटमेंट किया, उसके बाद मैं खुद ही डॉक्टर बनी हुई थी और डेली बेसिस पे मैं उनका ट्रीटमेंट कर रही थी और उसको हमने ठीक कर दिया। तो उस दिन मैंने सोचा यार मैं ये कर सकती हूँ और मुझे करना चाहिए, क्योंकि जिस चीज़ की कमी मुझे महसूस हुई अपने इतने बड़े शहर Hyderabad में कि जहाँ पे स्ट्रीट Animals के बारे में बिल्कुल सोचा नहीं जाता, कोई काम नहीं कर रहा, उस तरह मैं परेशान हूँ, मुझ जैसे बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ पे वर्किंग करना चाहते हैं। सो, फिर हमने प्रॉपर इसको एक अपना पेज बनाया और सोशल मीडिया का यूज़ किया और उसके बाद हमने लोगों की कंप्लेंट्स भी करना शुरू की, कुछ लोगों ने हमें कांटेक्ट किया और इस तरह मेरी एक बचपन से और यूनिवर्सिटी लाइफ की एक जर्नी हुई और हम फिर ये सिलसिला चलता रहा चलता रहा। अच्छा, उसके बाद मेरे साथ ये हुआ कि हमें चाहिए थी एक जगह जहाँ पे हम Animals को रख सकें। सो स्टडी हो गई कंप्लीट, जॉब हो गई, चल रही है जॉब मेरी। उसके बाद मैं फंस गई कि मुझे अब क्या करना चाहिए, मेरे पास तो नहीं है कोई ऐसा प्लेस जहाँ पे मैं इतने सारे Animals रख सकूँ और Hyderabad के लोग मुझे कॉल्स करें, मेरे मुझ पे डिपेंड है कि हम किस तरह से इस काम को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। सो, मैंने क्या किया कि एक animal shelter rent पे लिया और उसकी कुछ इस मार्केटिंग जिस तरह कह सकते हैं सोशल मीडिया के थ्रू, चूँकि मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं बहुत ज़्यादा अच्छे से पब्लिसिटी कर सकती। सो, मैंने एक animal shelter का पोस्ट लगाया और सबको बताया एक animal shelter है और आप हमें कंप्लेन भी कर सकते हैं, और हमें लोगों ने कंप्लेन शुरू की। सो, इस तरह हमारा एक animal shelter तक की जर्नी कंप्लीट हुई और मैं अभी एक animal shelter की फाउंडर हूँ और उस शेल्टर को अपनी टीम के साथ रन कर रही हूँ। सो, मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि एक मुझे इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है तो यहाँ पे हम थोड़ी सी Animals के बारे में आपको अवेयरनेस देना चाहेंगे कि आप सब बैठे हैं और सुनने आए हैं तो कुछ अवेयरनेस हम यहाँ से भी कर सकते हैं और आपके सराउंडिंग्स में जो Animals हैं हम उनसे किस तरह जो है पेश आ सकते हैं। So five way of prevent animal abuse, ठीक है। तो फर्स्ट जो आता है हमारा, जिसमें एक स्लोगन है जो कि इंटरनेशनल भी है, अडॉप्ट don't shop. ये स्लोगन पेट्स के लिए है। वो ऐसे कि जब भी हमारे घर से कोई बच्चा ऐसा कहता है कि हमें पेट्स चाहिए और हम पेट्स पालना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो पेरेंट्स उनको परमिशन नहीं देते हैं, ऐसा ही है।
ठीक है? और जब उन्हें परमिशन मिलती है तो हमारे पेरेंट्स हमें क्या ला के देते हैं? फैंसी डॉग्स या fancy cats, punch face cats, white colour, ठीक है? ये animal लवर्स का एक जो है वो स्टाइल बना है। तो मैं ये चाहती हूँ या जो इंटरनेशनली देखा जाए उनमें अडॉप्ट don't shop का स्लोगन को इस तरह डिफ़ाइन किया जाता है कि जब आप एक फैंसी animals पालते हैं तो उनके बहुत अच्छे अच्छे नाम रखते हैं, ग्रेसी, टॉमी, क्यूटी, ये नाम होते हैं। लेकिन अगर कोई पाकिस्तानी पेट्स पालता है तो आसपास के हमारे जो सोसाइटी के लोग वो हंसते भी हैं कि ये क्या पाला हुआ है आपने, कोई खूबसूरत सा जानवर पालें। तो मैं उनको ये बताना चाहती हूँ, देखिए पेट्स तो पेट्स होते हैं और आप इतनी सारी कॉस्ट दे के एक एनिमल ले रहे हैं तो क्यों ना हम जो अपनी ब्रीड है उसको अपने पास रखें, ताकि वो जो होमलेस animals हैं, जो हंगरी animals हैं, उनको एक घर मिल सके, उनको एक प्यार मिल सके और वो आपके साथ रह सकें। तो कभी भी डिफ्रेंशिएट नहीं करना चाहिए इन चीज़ों में। और पेरेंट्स इसमें सबसे अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं कि वो अपने जो बच्चे हैं उनको ये चीज़ सिखा सकते हैं कि ठीक है आप animals पालें और प्लीज़ परमिशन भी देना, जितने पेरेंट्स बैठे हैं परमिशन भी दें पेट्स पालने के लिए। और दूसरी चीज़ ये है कि हमारे जो पाकिस्तानी animals हैं उन पे फोकस करें, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी कि दूसरा जिसका पॉइंट है वो है फोस्टर animals, ठीक है। अ, हमारे पास कुछ कंप्लेन्स आती हैं, ठीक है, उसमें animal लवर्स लोग ज़्यादा होते हैं, जो उनका दर्द रखते हैं वो ही हमें कंप्लेन करते हैं। सो क्या होता है कि वो अपने पेट्स तो रखते हैं, लेकिन कुछ इंजर्ड animals होते हैं, वो कहते हैं आप ही रखें। मैं भी रखती हूँ, ज़्यादा कोशिश होती है मैं रखूँ, पर सम टाइम मेरी कोशिश होती है कि आप उनको रख सकते हैं तो प्लीज़ थोड़ा सा मेरा बर्डन करके आप भी इनका ख्याल रखें। तो उनका ये एक बात होती है कि जी घर में हमारे जगह नहीं है या हम नहीं रख सकते परमानेंट। तो फोस्टर animals का मतलब ये है कि just five days, just one week, जब तक वो ठीक हो जाए तब तक आप उसको अपने पास रखें। तो फोस्टर animals करना भी एक एनिमल की हेल्प है जो कि हम में सब लोग कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने परमानेंट बहुत सारे animals रखने, घर में एक बहुत ज़्यादा जो है वो रश कर लेना है animals का, नहीं, ऐसा नहीं है। जितना आप कर सकते हैं, जितना आप animals के लिए हेल्प कर सकते हैं वो आप करें, क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप लोग सुन रहे हैं, बहुत सारे लोग सुन रहे हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें अगर आप यहाँ से एक भी पॉइंट यहाँ से सीख के जाते हैं तो मैं समझती हूँ कि यहाँ मेरा इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे आने का जो मकसद है वो पूरा हो गया, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट की तरफ हम जाते हैं जो कि है वॉलंटियर your shelter. ठीक है, अपना मतलब टाइम जो है वो शेल्टर के लिए वॉलंटियर करें। अच्छा, हम जितने लोग काम करते हैं शेल्टर में, बहुत ही कम लोग हमें ज्वाइन करते हैं। उसका रीज़न ये होता है कि जी हम किस तरह आएंगे और हम अपना टाइम नहीं दे सकते हैं, हम स्टूडेंट्स हैं, हम जॉब कर रहे हैं। तो आप थोड़ा सा नज़र मुझ पे भी डाल सकते हैं कि मैं जब स्टूडेंट होती थी या मैं जॉब भी करती थी तब भी मैं ये काम कर सकती हूँ। तो आप लोग ज़्यादा फाइनेंस नहीं लगता, बस थोड़ा सा लगता है, तो वो आप Animals के लिए कर सकते हैं। तो आप जो है वॉलंटियर अपना टाइम कर सकते हैं किसी भी शेल्टर पे। अभी Hyderabad में मेरा शेल्टर मौजूद है, मुझे जितने लोग सुन रहे हैं उनके लिए मेरा शेल्टर हाजिर है कि जितने भी लोग थोड़ा सा भी अपना टाइम वॉलंटियर करना चाहते हैं वो हमारे शेल्टर आ सकते हैं, अपना टाइम शेल्टर्स पे दें या किसी और सिटी से भी बिलोंग करते हैं या जहाँ भी हमें देखा जा रहा है, तो अपना थोड़ा सा टाइम Animals के लिए भी दें। क्यों? क्योंकि देखिए Animals यहाँ एग्जिस्ट करते हैं, इस प्लेनेट का हिस्सा हैं, लेकिन वजह ये है कि हमें इस चीज़ को पढ़ाया नहीं जाता, समझाया नहीं जाता। सो हमें ये चीज़ बिल्कुल दिमाग में होती ही नहीं है कि ये भी कोई चीज़ है जिस पे फोकस किया जाए। तो हमें फोकस करने की बड़ा ज़रूरत है, जिसमें पेरेंट्स और टीचर बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं। सो हमारा जो फोर्थ पॉइंट है वो है report and complain of about animals abuse. So ये चीज़ मैं इस तरह डिफ़ाइन करना चाहूँगी आपको कि जी एक शेल्टर है, ठीक है। अभी मैं समझती हूँ कि Hyderabad के जितने हमारे पास लोग हैं जो animal लवर्स हैं, वो क्या करते हैं कि थर्टी परसेंट लोग ऐसे समझ लें जो हमें कंप्लेन करते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग पता है क्या करते हैं, animal shelter होने के बावजूद एक एनिमल पड़ा है, एक्सीडेंट में है, किसी मुश्किल हालत में है, उसको देख के गुज़र जाते हैं। तो मैं जो चीज़ उनको सिखाना चाह रही हूँ कि जब एक शेल्टर है, एक पॉइंट है आपके पास जहाँ आप कंप्लेन कर सकते हैं, आप अपनी ज़िम्मेदारी भी पूरी कर सकते हैं और एक तरह से ये बहुत अच्छी नेकी की चीज़ है, वो आप कर सकते हैं। जस्ट आप कंप्लेन कर दीजिए, वो हमारा काम है कि हम किस तरह उनको जो है वो पिक करते हैं, उनका ट्रीटमेंट करते हैं और हर चीज़ हम अपने सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं। सो प्लीज़ प्लीज़ जो भी Animals को किसी भी मुश्किल कंडीशन में देखें तो आप हमें कंप्लेन ज़रूर कीजिए। एक इदारा Hyderabad के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आप सबके लिए बनाया गया है, तो प्लीज़ उसका इस्तेमाल करें और अपना टाइम ज़रूर वॉलंटियर करें। सो हम इसके फिफ्थ पॉइंट पे जाते हैं, जो कि थोड़ा सा मैंने पहले भी डिस्कस किया है कि teach your children to respect animals. So यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगी कि वही एक बात कि एक टीचर और एक पेरेंट्स दोनों ही मैं समझती हूँ स्टूडेंट्स के लिए बराबर है, एक जैसा सिखाते हैं। तो आप लोग जो है इनको ज़रूर इस चीज़ के बारे में सिखाएं, समझाएं और पढ़ाएं कि आप किस तरह से जो है वो Animals को लाइक उनके साथ इंटरेक्ट करना सिखा दें, अगर जो पेरेंट्स हैं animal lover, ठीक है, वो आप उनको सिखा दें कि यार किस तरह आप एनिमल से अच्छा बिहेव कर सकते हैं, ठीक है। मैंने जो चीज़ ये सीखी है, मैं बताऊं कि ये चीज़ एक तो गॉड गिफ्टेड है, ठीक है, ख़ुद से लोगों में नहीं आती, लेकिन अब शायद सोशल मीडिया का दौर है, मैं समझती हूँ देख के बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, समझते हैं, ये सोचते हैं कि ये अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है, हमें करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो सोशल मीडिया से बहुत से लोग सीखते हैं, लेकिन जब मैं छोटी थी तो तब सोशल मीडिया का दौर नहीं होता था, तो मुझे ये चीज़ जो है वो अपने पेरेंट्स से मिली है, मैंने सीखी है। तो पेरेंट्स इसमें बहुत important role play करते हैं। और एजुकेशन के डिपार्टमेंट से मैं एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी कि स्टूडेंट्स का जो सिलेबस है क्लास वन से क्लास एट तक एक सब्जेक्ट Animals के हवाले से ज़रूर ऐड होना चाहिए, जिसमें उन बच्चों की मेंटालिटी के हिसाब से, उनके क्लास के हिसाब से, Animals केयर के हवाले से एक सब्जेक्ट, एक लेसन ज़रूर, सब्जेक्ट नहीं सॉरी, एक लेसन ज़रूर होना चाहिए जिसमें उनको बताया जाए कि Animals से किस तरह बिहेव किया जाता है। क्योंकि देखें हम बहुत सारी बुक्स पढ़ते हैं, ठीक है, हिस्ट्री भी पढ़ते हैं और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं जो लाइफ में पीछे हो चुकी है, वो शायद आगे नहीं भी होंगी, हम उन चीज़ों को भी पढ़ रहे होते हैं। तो मैं एजुकेशन के हवाले से ये चाहती हूँ कि हम बच्चों को वो चीज़ पढ़ाएं जो हमारे सराउंडिंग में एग्जिस्ट करती है, जो चीज़ बच्चे सराउंडिंग में देख रहे हैं उसके बारे में भी उनको अवेयरनेस होनी चाहिए। सो अगर एक भी लेसन ऐड हो सकता है तो उसको ऐड करना चाहिए ताकि जो स्टूडेंट्स हैं वो उसको अच्छे से पढ़ सकें। अच्छा, दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ या लास्ट चीज़ समझ लें, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी बिल्कुल लास्ट में कि आप कुछ भी अगर Animals के लिए नहीं कर सकते तो एक चीज़ आप सब कर सकते हैं। एक तो आप ड्राइविंग स्लो कर सकते हैं जिससे Animals के एक्सीडेंट ना हो, और दूसरी चीज़ अगर आप Animals के लिए कुछ भी नहीं कर सकते तो उनको नुकसान पहुंचाना छोड़ दें, ठीक है। ये भी एक Animals की हेल्प है और वो इसकी वजह से आपको बहुत सी दुआएं भी मिल सकती हैं, आप बहुत चीज़ें सीख भी सकते हैं और हमारे पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में एज सिविलाइज सोसाइटी जा सकता है Animals की वजह से। मैं अपनी स्पीच नहीं खत्म करती। Thank you.